अस्सलामुअलैकुम, मैं Afsar Mysori. नाजरीन इकराम, 27 अप्रैल A to Z news Mysore. खुद को बिखरता देखते हैं, कुछ कर नहीं पाते हैं, फिर भी लोग खुदाओं जैसी बातें करते हैं। Saudi Arab 80 मीट्रिक टन ऑक्सीजन हिंदुस्तान भेज दी। हिंदुस्तान में कोरोना वायरस के केसेस में हालिया गैर मामूल इजाफा को मद्देनज़र रखते हुए Saudi Arab 80 मीट्रिक टन माए ऑक्सीजन हिंदुस्तान भेज दी है। अरब न्यूज़ के मुताबिक हिंदुस्तान के लिए ऑक्सीजन गैस की फौरी फराहमी की खप हिंदुस्तान के अडानी ग्रुप और लिंडे कंपनी के साथ हम आहंगी के तहत की जा रही है। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान हिंदुस्तान में कोरोना वायरस के बढ़ते हुए मामलों की तादाद तीन लाख उनचास हज़ार छः सौ इक्यानवे रिकॉर्ड की गई है। कोरोना वायरस के बहुत ज़्यादा बढ़ते हुए मरीजों की तादाद का ये पांचवां दिन है और दिल्ली के साथ साथ पूरे हिंदुस्तान के अस्पतालों में बिस्तरों के अलावा तभी ऑक्सीजन की भी कमी देखने में आ रही है। Saudi Arab के दारुल हुकूमत रियाज में ख़याम हिंदुस्तान सफारत खाना की जानिब से अडानी ग्रुप और लिंडे की ताउन से 80 टन माए ऑक्सीजन भेजने पर इत्मीनान का इजहार किया गया है। रियाज में कायम हिंदुस्तान सफारत खाना ने अपने एक ट्वीट में Saudi Arab की वजारत सेहत की जानिब से इस मौके पर हिंदुस्तान की हर तरह की मदद, हिमायत और ताउन पर दिली तौर पर शुक्रिया अदा किया है। वाज़ेह रहे कि हिंदुस्तान में कोरोना में मुब्तला मरीज़ों की जान बचाने के लिए गैस की बढ़ती हुई तलब को पूरा करने के लिए ऑक्सीजन गैस सिलेंडर्स सिंगापुर से भी बज़रिए हवाई जहाज़ मंगवाए जा रहे हैं। मशरिक़ वस्ता के रोज़नामा अशरक़ुल वसत ने इतवार के रोज़ बताया है कि सनाती ज़रूरियात के लिए इस्तेमाल की जाने वाली ऑक्सीजन ज़्यादा ज़रूरत के बाइस अस्पतालों को मुहैया की जा रही है। बताया गया है कि इस अक़दाम के बावजूद तलब में गैर ज़रूरी इजाफ़ा नहीं देखा गया। और मज़ीद उर्दू ख़बरों के लिए आप हमारे A to Z news Mysore को लाइक करें, Share करें और Comments करें और हमारे यूट्यूब चैनल को Subscribe करें और हमेशा अपना और अपने घर वालों का ख़ास ख्याल रखें और हमारी अगली ख़बर के लिए इंतज़ार करें। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।